Welcome friends, आज के वीडियो में मैं आपको Minor का passport कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में बताऊंगा। आपको सबसे पहले W W W dot passport India dot G O V dot in की साइट पे जाना है। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट की बात करें तो अब पेरेंट्स के passport होना ज़रूरी है, बच्चे का Aadhaar card होना ज़रूरी है और Birth certificate ज़रूरी है। इतने डॉक्यूमेंट हो गए तो आप इजीली passport के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, लेकिन आपको पूरी वीडियो ध्यान से देखनी है और उसी हिसाब से प्रोसेस फॉलो करके आपके passport की एप्लीकेशन कंप्लीट करनी है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दी हुई है, जहां से आप कॉपी करके सीधा वेबसाइट के ऊपर रीडायरेक्ट हो सकते हो। दोस्तों, passport की आजकल बहुत सारी फ्रॉड वेबसाइट बनी हुई है, तो आपको एक बार वेबसाइट को ध्यान से देख लेना है, उसके बाद ही आगे बढ़ना है। यहाँ पे हमें न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना है। यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म में सबसे पहले आपके passport office को सिलेक्ट करना है। गिवन नेम में आपको बच्चे का नाम और फादर का नाम अगर साथ में लेना होगा तो गिवन नेम में साथ में ही लेना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल, अगर बच्चे का नाम निराली विनोद शर्मा है तो आपको गिवन नेम में निराली स्पेस विनोद लिखना है और सरनेम में शर्मा लिखना है। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्शन करके फिल करनी है, आपकी ईमेल आईडी फिल कर लेनी है और do you want login I D as same to be email I D को यस रखना है, ताकि ईमेल आईडी और लॉगिन आईडी आपकी एक ही रहेगी तो आपको याद रखने की दिक्कत नहीं रहेगी। लॉगिन आईडी की अवेलेबिलिटी चेक कर लेनी है और आपका पासवर्ड फिल करके आगे बढ़ना है। हिंट क्वेश्चन वगैरह आप आपके हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिएगा और कैप्चा कोड भर के रजिस्टर्ड यूज़र पे क्लिक करके आगे बढ़ना है। दोस्तों, मैं ये डिटेल ब्लर करके भर रहा हूँ क्योंकि डेटा प्राइवेसी के कारण मैं आपको ये दिखा नहीं सकता। दोस्तों, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन का एक नोटिफिकेशन आएगा। उसके बाद आपको आपकी ईमेल आईडी पे जाके इनबॉक्स में चेक कर लेना है। आपको एक मेल आया होगा जिसके ऊपर लिंक होगी, उस पर क्लिक करके वापस से आपको आपको आपकी यूज़र आईडी फिल करके सबमिट करना है और आपका अकाउंट एक्टिवेशन सक्सेसफुली करवा लेना है। उसके बाद वापस यहाँ पे एक बार लॉगिन पे जाके आपकी लॉगिन आईडी डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करके लॉगिन कर लेना है।
लॉगिन करते ही ब्राउज़र के होम पेज पे सबसे पहला ऑप्शन दिखेगा अप्लाई फॉर फ्रेश और री इश्यू, जिसके ऊपर क्लिक करके हमें आगे बढ़ना है। अगले स्क्रीन पे आपको सबसे पहला option alternative one click here to fill online पे क्लिक करना है, जिसमें आपको आपका स्टेट सिलेक्ट करना है और आपका डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको passport टाइप सिलेक्ट करना है, जिसमें हम माइनर का passport अप्लाई कर रहे हैं तो फ्रेश passport को सिलेक्ट करेंगे। टाइप ऑफ passport में आपको नॉर्मल रखना है, अगर आपको तत्काल में चाहिए तो तत्काल को सिलेक्ट करना है। लेकिन दोस्तों नॉर्मल से तत्काल की फ़ीस ज़्यादा रहती है, तो अगर आपको ज़रूरत नहीं हो तो नॉर्मल ही सिलेक्ट करना है। अगर आपको अर्जेंट में चाहिए तो ही तत्काल को सिलेक्ट करना है। पेज में आपको छत्तीस पेजेस को सिलेक्ट करना है, क्योंकि माइनर का है तो ज़्यादा पेज की आपको ज़रूरत रहती नहीं है। और आपको नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे बढ़ना है। दोस्तों यहाँ से passport की एप्लीकेशन फिलिंग की शुरुआत हो रही है, तो आपको थोड़ा ध्यान से देखना है। गिवन नेम, जिसमें आपको बच्चे का नाम पहले लिखना है, स्पेस देके मिडल नेम लिखना है। जनरली मिडल नेम में आपको फादर का नेम लिखना है। अगर बच्चे का मिडल नेम अलग है तो पहले नाम लिखना है, फिर स्पेस देके मिडल नेम लिखना है और नीचे सरनेम फिल करनी है, जिसका मैंने आपको आगे भी एग्जाम्पल दिया था लॉगिन आईडी क्रिएट करते टाइम। जेंडर के कॉलम में आपको बच्चे का जेंडर सिलेक्ट कर लेना है। Have you been known ever by other name में आपको नो पे सिलेक्ट करना है। Have you ever change name में भी आपको नो पे ही सिलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्शन के द्वारा फिल कर लेनी है। Is your place of birth out of India में आपको नो पे सिलेक्ट करना है। अगर बच्चे का जन्म अगर कोई दूसरी कंट्री में हुआ होगा तो ही आपको यस पे सिलेक्ट करना है। प्लेस ऑफ बर्थ में आपको एज पर Birth certificate जो सिटी या जो विलेज का नाम होगा उसे फिल करना है। बाद में आपको स्टेट और डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्शन के थ्रू सिलेक्ट कर लेना है। मैरिटल स्टेटस में नो रहेगा क्योंकि हम माइनर का passport अप्लाई कर रहे हैं। सिटीजनशिप ऑफ इंडिया में बाय बर्थ को सिलेक्ट करना है। अगर बाय बर्थ नहीं होगा तो जो आपका अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा उसे सिलेक्ट करना है। जनरली बाय बर्थ ही रहेगा।
पैन डिटेल्स में अगर बच्चे का PAN card आपने बनवा लिया हो तो पैन नंबर फिल करना है, वरना उसे ब्लैंक छोड़ देना है। वोटर आईडी को भी ब्लैंक छोड़ देना है क्योंकि हम Minor's passport apply कर रहे हैं। एम्प्लॉयमेंट टाइप में अगर बच्चा स्टूडेंट होगा तो स्टूडेंट या फिर स्कूल ज्वाइन नहीं की होगी तो अदर्स को सिलेक्ट कर लेना है। Is either of your parent government servant में अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं हो तो नो पे सिलेक्ट करना है, अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हो तो यस पे सिलेक्ट करना है। लेकिन आप अगर यस पे सिलेक्ट करोगे तो आप थोड़ी डिटेल भी फिल करनी होगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के कॉलम सिलेक्शन के थ्रू फिल करना है, तो आपके बच्चे के अप्रोप्रिएट डिटेल सिलेक्ट कर ले। नॉन ई सी आर कैटेगरी में आपको यस पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको आप चेक भी कर सकते हो क्लिक here पे टैप करके कि आप नॉन ई सी आर कैटेगरी में फॉल करते हो या नहीं। दोस्तों ई सी आर और नॉन ई सी आर कैटेगरी समझने के लिए बहुत ज़्यादा समय की ज़रूरत है, इसलिए मैं अभी आपको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप जो मैं बता रहा हूँ उसे फॉलो करते जाइए। एग्जैक्ट राइट साइड में डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड पे क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट लिस्ट मिलेगी, जिसमें से आपको कोई एक डॉक्यूमेंट साथ में ले लेना है। जब आप passport ऑफिस में जाएंगे तो as a non E C R proof उस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आप लिस्ट को प्रॉपर देख के कोई भी एक डॉक्यूमेंट कोई भी एक अप्रोप्रिएट डॉक्यूमेंट साथ में कलेक्ट कर लीजिएगा। विजिबल मार्क में आपको ब्लैंक छोड़ देना है, अगर कोई बाय बर्थ मार्क हो तो आप उसे वहाँ पे फिल कर सकते हो। आधार नंबर प्रॉपरली फिल कर लेना है क्योंकि Aadhaar card ही अपना मेन डॉक्यूमेंट है, उसे प्रॉपरली फिल करें। अब दोस्तों यहाँ पे I agree पे यस को सिलेक्ट करना है, सेव my detail को के टैब पे क्लिक करना है और नेक्स्ट के टैब पे क्लिक करके आगे बढ़ना है। दोस्तों आपको हर बार सेव my details करके ही नेक्स्ट पे क्लिक करना है ताकि एप्लीकेशन अगर अधूरा भी छूट जाए तो जब आप वापस लॉगिन करोगे तो आपको पूरी डिटेल वापस से फिल करनी नहीं पड़े। फैमिली डिटेल के पेज में फादर या लीगल गार्डियन का नाम और सरनेम फिल कर लेना है, वैसे ही मदर का भी नाम और सरनेम फिल कर लेना है। लीगल गार्डियन होगा तो वो केस में आपको लीगल गार्डियन का नाम लिखना है, वरना उसे ब्लैंक छोड़ देना है। यहाँ पे फादर और मदर का पासपोर्ट नंबर फिल करना है। दोस्तों अगर फादर और मदर दोनों का पासपोर्ट होगा तो बच्चों को बच्चे को पुलिस verification करवाने की ज़रूरत नहीं है।
दोस्तों, प्रेजेंट रेसिडेंट डिटेल का ये पेज है, जहाँ पे is present address out of India में आपको नो को सिलेक्ट करना है। एड्रेस में आपको as per I D proof address fill करना है और वो प्रूफ आपको साथ में verification के टाइम पे जाते हुए कैरी भी करना है। दोस्तों, एड्रेस प्रूफ की लिस्ट आप यहाँ से चेक कर सकते हो, जिसमें दिखाया गया है कि आप कौन कौन से documents as a address proof submit कर सकते हो। सिटी और स्टेट आपको सिलेक्ट कर लेना है, नज़दीकी पुलिस स्टेशन भी आपको सिलेक्ट कर लेना है। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको प्रॉपरली फिल करनी है, क्योंकि फ्यूचर कम्युनिकेशन आपका वही मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे होगा। यहाँ पे दोस्तों is permanent address available पे आपको यस पे क्लिक करना है। Is permanent address same as address पे आपको यस पे क्लिक करना है। अगर आप नो करेंगे तो आपको परमानेंट एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा और आपको परमानेंट एड्रेस यहाँ पे डिक्लेयर भी करना पड़ेगा, जिसका आपको ध्यान रखना है। एड्रेस डिटेल फिल करके आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपको ये पेज पे इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल्स फिल करनी है, जिसमें आप आपके किसी भी करीबी रिश्तेदार की डिटेल फिल करके नेक्स्ट करके आगे बढ़े। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट डिटेल्स में have you held ever any certificate में आप नो को सिलेक्ट करें। Details of previous current diplomatic passport में आप not available पे सिलेक्ट करें। ये दोनों डिटेल्स में आप नो पे सिलेक्ट करें, ये कॉमन सिविलियंस पे लागू नहीं होती है। Have you ever applied for passport में आप नो पे सिलेक्ट करें। अगर आपने पहले passport के लिए अप्लाई किया था और किसी वजह से passport रिजेक्ट हो गया हो या होल्ड पे चला गया हो तो आप यस पे क्लिक करें और file number, date of applying, name of passport office वगैरह डिटेल फिल करें और नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे बढ़े। अदर डिटेल्स में आपको सभी ऑप्शन नो को सिलेक्ट करना है, लेकिन आप सभी ऑप्शन एक बार प्रॉपरली पढ़ के आपके केस में अगर यस हो तो यस पे क्लिक करें, अगर नो हो तो नो पे क्लिक करें। जनरली सभी ऑप्शन पे नो आएगा, लेकिन आप एक बार प्रॉपरली पढ़ के फिर सिलेक्ट करें। मैं अभी नो पे क्लिक करके आगे बढ़ रहा हूँ। नेक्स्ट पेज पे आपको passport का प्रीव्यू आएगा, जिसे आपको प्रॉपरली चेक कर लेना है। अगर कोई गलती हो तो वापस जाके को रेक्टिफाई कर लेना है और अगर ओके हो तो नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे बढ़ना है। दोस्तों यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन का पेज है, जहाँ पे आप जो जो डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करेंगे उसकी ओरिजिनल और एक फ़ोटोकॉपी passport ऑफिस में इंटरव्यू के टाइम पे आपको कैरी करके लेके जाना है। यहाँ पे आपको प्रूफ ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है, प्रूफ ऑफ रेसिडेंस आपको सिलेक्ट कर लेना है और आप कौन सा एनेक्सर सबमिट करने वाले हो उसे डाउनलोड कर लेना है।
एनेक्सर और एफिडेविट में आपको Annexure d को डाउनलोड कर लेना है और उसको सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों, यहाँ पे आप डिजी लॉकर के थ्रू भी डॉक्यूमेंट डायरेक्टली अपलोड कर सकते हो। दोस्तों, Annexure d में फादर और मदर का जॉइंट डिक्लेरेशन होता है, जो कुछ फॉर्म इस तरीके से रहेगा, जिसकी आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है और फिल करके लेके जाना है। Annexure d को आप ये स्क्रीनशॉट के हिसाब से फिल कर सकते हैं। एक बार स्क्रीन पॉज करके आप प्रिंट आउट निकाल के ये स्क्रीन के हिसाब से आप फिल कर लेना। passport एस एम एस का जो ऑप्शन है वहाँ पे आपको यस पे क्लिक करना है, ताकि passport ऑफिस से कोई अपडेट होगी तो आपको एस एम एस आएगा। यहाँ से आप प्रीव्यू एप्लीकेशन भी कर सकते हो। तो एक बार एप्लीकेशन वापस से चेक कर लेना है, कोई गलती तो नहीं हो रही है, और फिर आगे बढ़ना है। दोस्तों, एक बार प्रॉपरली चेक हो जाने के बाद ही आप फाइनल सबमिट करना। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप बैक जाके वापस से उसे आप रेक्टिफाई करके फिर फाइनल सबमिट कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों your application form has been submitted successfully का नोटिफिकेशन आने के बाद आपको पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट पे क्लिक करके पेमेंट कंप्लीट कर लेना है। दोस्तों, यहाँ पे पेमेंट करने से पहले आपको शेड्यूल के हिसाब से अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी और उसके बाद पेमेंट करना है। तो सबसे पहले आपको आपका डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है, अवेलेबल डेट को सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद पेमेंट कर लेना है।
दोस्तों, पेमेंट कंप्लीट हो जाने के बाद सिस्टम आपको लॉग आउट कर देगा। वापस लॉगिन करने से आपको कुछ ऐसा होम स्क्रीन दिखेगा। यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा व्यू सेव्ड और सबमिटेड एप्लीकेशन, जिसके ऊपर क्लिक करके आप आपकी सबमिटेड फाइल का स्टेटस कुछ इस तरीके से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट का टैब है, जिस पे क्लिक करके आपको डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। यहाँ पे आपको सबसे पहला डॉक्यूमेंट एड्रेस प्रूफ को सबमिट करना है। एज ए एड्रेस प्रूफ आप कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं उसे सिलेक्ट करना है और आपकी फाइल पीसी में से चूज़ करके अपलोड कर लेनी है। यहाँ पे अगर आपका दोस्तों डिजी लॉकर अकाउंट होगा तो आप सीधा डिजी लॉकर से भी आपके डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों, Aadhaar card कॉमन डॉक्यूमेंट है, जहाँ भी Aadhaar card का ऑप्शन मिलता है तो आपको Aadhaar card को ही चूज़ करना है ताकि आपके डॉक्यूमेंटेशन मिनिमम रहे और आपको ये सब डॉक्यूमेंट ओरिजिनल कैरी करके लेके जाने हैं। तो ये भी ध्यान रहे कि जो डॉक्यूमेंट आपके पास ओरिजिनल है उसी को आपको अपलोड करना है। उसके बाद दोस्तों आपको डेट ऑफ बर्थ को भी कुछ इसी तरीके से अपलोड कर लेना है। नॉन ई सी आर प्रूफ में आपको Birth certificate का ऑप्शन मिलेगा तो उसे चूज़ करके अपलोड कर लेना है। लास्ट में आपको one of the sixteen standard document को अपलोड करना है, जिसमें भी आपको Aadhaar card का ऑप्शन मिल जाएगा तो आप Aadhaar card ही अपलोड करें। दोस्तों, अगर गलती से आपको आपसे कोई गलत डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया हो तो आप यहाँ पे क्रॉस मार्क पे क्लिक करके कैंसिल करके उसे वापस भी अपलोड कर सकते हो।
दोस्तों यहाँ पे आप track your payments track your payment status पे क्लिक करके आप अपना पेमेंट स्टेटस सक्सेसफुल हुआ कि नहीं हुआ वो आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट का ऑप्शन है, जहाँ से आपको रिसिप्ट की प्रिंट ले लेनी है। और दोस्तों पासपोर्ट ऑफिस में आपको शेड्यूल के हिसाब से पंद्रह बीस मिनट पहले ही पहुँच जाना है। वहाँ पे आपको मैंडेटरी डॉक्यूमेंट में आपको एप्लीकेशन की रिसिप्ट, आपका सिलेक्ट किया हुआ I D proof, address proof, birth certificate और Annexure d जिसमें माता और पिता दोनों का जॉइंट डिक्लेरेशन है उसे भी लेके जाना है। और दोस्तों आपने Annexure d भरा है तो आपको मदर और फादर दोनों को साथ में जाना पड़ेगा। दोस्तों आपको एप्लीकेशन फिल करते टाइम को, कोई इश्यू आ रहा होगा तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर से पूछ सकते हो, मैं आपके क्वेश्चन का रिप्लाई ज़रूर से करूंगा। दोस्तों आशा रखता हूं कि वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। और दोस्तों आपसे अनुरोध है कि मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you दोस्तों।